जब जिन्देगी में ऐसा कुछ कुछ कुण्ली के सुत्र जो हमारे भगवान पारासर जी या भरगुजी के या जैमने जी के सुत्र जब जीवन में लगते हुए देखते हैं तो सत्य होते हुए जब देखते हैं या फिर गुरु बुक से सुने हुए कोई बानी जब सत्य हुए देखते हैं तो फिर मन करता है कि नहीं इसका विडियो बना दिया जाए तो क्या है अगर कुंडली के अश्टम स्तान पे ग्रहन दोस बने और मुक्षत सुरियो और राहू सुरियो और केतू साथ में उसको एक्सेलरेट करने के लिए बुद्ध बैड़ जाए संभबता संभाबना होता है जेल जाने का योग सब के लिए नहीं है लेकिन कई कुंडली में मैं देखा हूँ एक बार ऐसे देखते देखते मेरा गुरुजी बोल दिये मैं अभी मेरे गुरुजी के घर के साब नहीं हूँ गुरदवार के साब नहीं हूँ बोले थे एक बार देखो ये कंडिशन होने से जेल होता है मैं उतरा ध्यान नहीं दिया और अभी जिस जिस जातक को बात किया और इसे पूर्व एक दो ऐसे ही क्या होता है न हम लोगे साथ जब कोई ऐसा यूती आता है तो ऐसे सिरी जाते जाते हैं तो एक बहुत बड़े कॉलेज के प्रोफेसर साहब थे बहुत ज्यानी गोनी और बहुत उच्छे तपके के आध्यात्विक साधक भी थे लेकिन कुणली में ऐसा कंडिशन था और ऐसे कई सारे बहुत हायर लेवल गौर्मेंट के बड़े ISOS रेंक के आदमी कुणली में ऐसा दुरियोग है जूटे केस में प्लॉट करके उनके साथ जेल में घुसेने का योग मेरे नियर एंडियर को भी देखा हूँ क्लोज आदमी को भी देखा हूँ दूर आदमियों को भी देखा हूँ मानसिक लेवल पे टूट जाना तनाव ग्रस्त होना, दुखी होना और समाज के सामने सर उठा के चल नहीं पाना, इतना मानसिक सदमा में पढ़ जाना की खाना पीना नहाना धोना भूल जाना और सापसुतरा रहने भी भूल जाना नहाना धोना भी भूल जाना और ऐसा हो जाए कि मुँँ इसे सांस जाए मतलब एक प्रकार के सदमा तो ये बनता है जेल जाने का एक ये दुरियोग आज नहीं तो कल जहां कोई भी दोस नहीं किया जाज साहब भी बोलते हैं दोस नहीं किया पुलिस भी बोलते हैं दोस नहीं किया बोकिल भी जानते हैं दोस नहीं किया लेकिन बाबा बिना दोस में अंदर घुज गया ये केबल एक यूती से नहीं होता है अगर किसी कुंडली में ऐसे यूती है रहू के तू अश्टम में, साथ में बुद्ध और साथ में और किसी पाप ग्रह का दृष्टी हो जाए, दसा अंतरदसा सनी का आ जाए, दसा अंतरदसा द्वादसेस का आ जाए, या फिर अगर लगनेश, लगनाधी पती पापकरतरी में फसे हुए हो, आगे पीछे पाप ग में और इसमें निकल गया और नाम मानसान बादू खतम हो गया रस्ते पे आके जीरो आ जाता है एक दाम खडाम और कुछ नहीं होने वाला संभवना रहता है और ऐसे यूति अगर किसी के कुंडली में हैं तो ऐसे व्यक्तियों को आवस्यकता है कि उससे पहले इस प्रकार के रेमेडिस करके अपने को लेस हो जाए फुक फुक के चले जग तक कि इसका दसा अंतरदसा खतम नहीं होता है और उसके लिए जो हाई पावर रेमेडिस है वो पहले से करना पड़ता है घट जाने के बाएद आप रेमेडि करते हो काम देगा नहीं देगा ऐसा नहीं कहरा हूँ ठीक है लेकिन उसमें ज्यादा एनरजी लगाना पड़ता है आप सोचो आपके अंदर इगो है अंकार है कि बेटा मेरे को जिसने घुसाया उसको छोड़ोंगा नहीं उसको पलट यकर दूगा वह कर दूगा ताड़ दूगा मोड़ दूगा उखाड कर रख दूगा छोड़ के पलट दूगा अब क्या करो यार अभी तो क्या करोगे जब चड़िया चुक गई खेत ये पहले करा पढ़ना तो लाट जैसा नेगटिव बात मत बोलो, इंडिरेक्ली बोलो, तो इंडिरेक्ली बोलता हूं, जो समझ गया ठीक है, जो नहीं समझा, का करें, समझ के भी ढिला कर दिया, तो का करें, और यह सब बोलने वाली बात है, अगर यूती ग्रह जब चाहें, और अगर या इस जनम में एक तोता को, कोई चुडिया को जेल में भरके रखे हो, पिंजरा के अंदर, मचली को एक कुरियम में लाके रख दिया, सुब बोलके, बास्तु बोलके, किसी गाय बगरे को बान बुन्द के कष्ट दे के रख दिया, इस प्रकार के कई छोटे-छोटे दोस कर्म रहते हैं, जिसका परिणाम निर्दोस होके भी आपको अंदर रहने का योग बन जाता है, या फिर सोचो, आप जिन्देगी में किसी ना किसी कारण बसात इस प्रकार के कर्म किये हो, जिसके लिए आपको इस कर्म का दंड आपको भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि ज जिवन पे नेगटिव सिच्वेशन को भूल जाते हैं, या कभी सोचते नहीं ते हैं, कि आकल भी ऐसा जिन्देगी आएगा, जहां हमको एक बीड़ी पीने के लिए भी पैसा मांगना पड़ेगा, बीड़ी जलाईले करना पड़ेगा, और जब आ जाता है तो रोना तो प्रभू, यहां किसी को आक्षेप नहीं कर रहा हूँ, यही कह रहा हूँ, योतिशियों के बाद को ध्यानपूरवग सुनना खुल के नहीं बोल सकते, खुल के बोलने का कुछ जगा में मना है, बोलते ही हमारे उपर पड़ता है, इंडिरेक्ली बोलते हैं, और बाद म मिलना चालू हो जाता है, तो इसलिए मैं आप सभी को महानुभावों को जैसे ऐसे जिनको जिनको कुंडली देखके बोला हूँ, प्लीज आप अपना रेमेडिस अगर बोला हूँ, तो जरूर करिए, ताकि आपको जीवन में बुरे दिन से पहले बच, धन्यवाद, नमस् पूले करिए बुरे जीवन दगवार खिनको किन देखके हैं वност माँना करे भी दो कन हैंगर चालू हुआ कि अथना चालू हुआ और स arrivाना ब Clem ready दो जिनको जए से लगना उने से अपके हे ली मैं छिनको कि जूएिस आपके जैसे असे